क्लास बारह का हिंदी चैप्टर नंबर ग्यारह, भक्तन पढ़ेंगे इसमें। भक्तन के लेखक है mahadevi verma। यह भक्तन चैप्टर आपको चैप्टर ग्यारह में हिंदी बुक आरओ का चैप्टर है। तो पहला क्वेश्चन है भक्तन चैप्टर से प्रश्न, भक्तन अपना वास्तविक नाम लोगों को क्यों छुपाती थी? भक्तन को यह नाम किसने और क्यों दिया होगा? तो इसका उत्तर होगा, भक्तन का वास्तविक नाम लक्ष्मी था। पहला एक नंबरिया क्वेश्चन में आप लोग आंसर दे सकते हैं कि भक्तन का वास्तविक नाम लक्ष्मी था। लक्ष्मी नाम से धन की श्रृंखलता का दर्शन होता है, किंतु उसके जीवन लक्ष्मी का जीवन भर वास नहीं रहा। मतलब उसके जीवन में लक्ष्मी का एक भी वास नहीं रहा, मतलब धन दौलत नहीं हुआ। इसीलिए वो अपने समृद्धि सूचक नाम लक्ष्मी लोगों से छुपाती थी। लेखिका mahadevi verma ने उसकी कंठी माला देकर उसका नाम नामकरण भक्तन किया था, क्योंकि लक्ष्मी ने अपना नाम लक्ष्मी नो पुकारने का प्रार्थना की थी, इसीलिए उनका नाम भक्तन रखा था। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा में है दो कन्या रत्न पैदा करने पर भक्तन पुत्र महिमा में अंधी अपनी जेठानियों द्वारा घृणा और अपेक्षा का शिकार बनी। ऐसी घटनाओं से ही अक्सर यह धारणा चलती है कि स्त्री ही स्त्री का दुश्मन होता है। क्या इससे आप सहमत हैं? तो इसका उत्तर होगा, यह धारणा बिल्कुल सही है कि समाज में जितने भी अत्याचार स्त्री पर होते हैं उन सब में स्त्री का ही हाथ होता है। जैसे कि हम लोग कह सकते हैं कि स्त्री ही कहता है कि बेटा ही बेटी से अच्छा है, मतलब बेटी को स्त्री ही घृणा करते हैं। स्त्री ही स्त्री का दुश्मन है। जब भक्तन ने गर्भ में एक कन्या के उपरांत दो कन्या पैदा हुई, तब सास और जेठान ने ऊँट बिठाकर अपेक्षा प्रकट की। सास और जेठान दोनों ही स्त्री थे, लेकिन स्त्री पैदा होने पर उन्होंने ऊँट बिछाकर उनकी उपेक्षा की। सास के तीन पुत्र थे और जेठान के पास भी पुत्र रत्न थे, इसीलिए भक्तन की अपेक्षा सहनी पड़ी। उसे अपनी लड़की को सारा दिन काम करना पड़ता था, भोजन भी लड़कों की अपेक्षा उपेक्षित और काम मिलता था, जिससे यह स्पष्ट होता है कि स्त्री ही स्त्री पर अत्याचार करती है। स्त्री यह भूल जाती है कि वह भी कभी कन्या थी। ऐसे ही समाज में अन्य घटनाएँ भी देखी जा सकती है, जैसे दहेज प्रथा, सती प्रथा, बाल विवाह, भूस्म इत्यादि। इन सब में के पीछे स्त्री जाति का ही हाथ होता है। जैसे कि दहेज प्रथा में जैसे लड़का का माँ यानी कि उसका सास ही उसे दहेज लेने से प्रताड़ित करती है, मतलब कि लड़की ही उसका दुश्मन हो जाती है। जैसे बाल विवाह में ही लड़की का माँ ही कहती है कि इसे जल्दी शादी दिया जाए, जिससे कि वह लड़की होकर लड़की की घृणा अपेक्षा का शिकार होना पड़ता है। जैसे भूमि हत्या, मतलब किसी भी औरत का लड़की ही पैदा होती है तो वो अपने लड़की शिशु की हत्या कर देती है, जिससे कि लड़की शिशु पैदा ना हो। तो इसमें हम लोग ज़ाहिर सी बात है कि लड़की लड़की का ही घृणा करती है, मतलब कन्या ही कन्या की घृणा करते हैं, उपेक्षा करते हैं। तीसरा प्रश्न है, भक्तन की बेटी पर पंचायत द्वारा जबरन पति थोपा जाने एक दुर्घटना भर नहीं बल्कि विवाह के संदर्भ में स्त्री के मानवाधिकार, विवाह करे या न करे अथवा किस से करे, को कुचलते रहने की सदियों से चली आ रही सामाजिक परंपराओं का प्रतीक है कैसे? तो इसका आंसर होगा, भक्तन की बेटी पर पंचायती द्वारा जबरदस्ती पति थोपा गया, मतलब जबरदस्ती उसे पति थोपा गया, उसे शादी कराया गया। युवक तितला बाजा ने भक्तन की बेटी से जबरदस्ती करने का प्रयास किया। एक युवक जिसका नाम तितरबाज था, जो भक्तन की बेटी से जबरदस्ती दुष्कर्म करने का प्रयास करता है और अपना बचाव करते हुए भक्तन की बेटी ने उसकी मरम्मत का ठोकरी की कुंडी खोली। पंचों ने यह फैसला दिया कि उसने एक सच्चा हो या झूठा, एक कोटरी से निकलते हैं, अतः उसमें पति पत्नी के रूप में ही रहना होगा। मतलब एक कोटरी मतलब एक घर से निकलते हैं दोनों एक साथ, तो पंचायत ने उसे फैसला देता है कि दोनों बीच में कोई संबंध हो या ना हो, लेकिन उन्हें पति पत्नी के रूप में ही रहना होगा। पंचायत के न्याय भक्तन की बेटी को मानकर तितरबाज युवक को अपना जीवन साथी मानना पड़ा। भक्तन पर जबरन पति थोपा जाना स्त्री के मानवाधिकार की पंचायती द्वारा अवहेलना है। यह स्त्री के अधिकारों को कुचलने की परंपरा सदियों से चली आ रही है, जो अनुचित है। जैसे कि स्त्रियों को अपने मन की भाव को प्रकट करने के लिए कोई भी इनकी सुनवाई नहीं होती है पंचायत में। पंचायत में जो पंचायत सरपंच चाहे वही किया जाता है, मतलब किसी को अपना पक्ष रखने के लिए स्त्रियों को मौका नहीं दिया जाता है। ये लाखों बहुत दिनों से यह अन्याय स्त्रियों पर चला आ रही है, जिसे स्त्री, स्त्री भी मानो है उस पर भी अच्छा बुरा सोचने की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। लेकिन समाज हमारा हमेशा नारी जाति ही शोषित की जाती है, जिसे अपनी इच्छा अनुसार पति चुनने की आज़ादी नहीं दी जाती है। यह सामाजिक परंपरा सदियों से चली आ रही है। चौथा क्वेश्चन है, भक्तन अच्छी है यह कहना कठिन होगा क्योंकि उसमें दुर्गुणों का अभाव नहीं लिखी नहीं लेखिका ने ऐसा क्यों कहा होगा? mahadevi verma ऐसा क्यों कहा होगा? तो इसका आंसर होगा, भक्तन अच्छी है या कहना कठिन होगा, लेकिन ने ऐसा इसीलिए कहा क्योंकि भक्तन देहाती थी, मतलब देहात से थी। वह अपने परिवारजन के दुखों से दुख होकर नौकरी कर के mahadevi verma के पास आई। उसने साफ हृदय से अपना पूरा परिचय लेखिका को दिया। उसने वातावरण में वह पत्नी पली बढ़ी थी, वैसे ही संस्कार उसमें विद्यमान थे, इसीलिए लेखिका प्रयत्न करने भी उसी योग्य के स्थान पर जी बोलना न सिखा सकी। वह मोटी मोटी रोटियां और देहात के समान ही दाल भात बनाती थी। कितनी ही दंतकथाओं को सुना कर उसने लेखिका को कष्टित करवा दिया था। अपनी बात को सदैव वह ऊपर रखती थी और कभी-कभी अपनी कमी के समर्थन में शास्त्र का तर्क देकर अपना कमी को छुपा देती थी। इसीलिए लेखिका ने उसके देहाती स्वभाव एवं संस्कार को देखकर यह कहा कि वह साफ हृदय की सेवा भाव से पूर्ण थी, इसीलिए अच्छी थी, किंतु उसके दुर्गुणों का भी अभाव था। पांचवा क्वेश्चन में है, भक्तन द्वारा शास्त्र के प्रश्न को सुविधा से सुलझाया लेने का क्या-क्या उदाहरण लेखिका ने दिया है? उत्तर, लेखिका ने जब यह कहा कि मुझे स्त्रियों के सिर घुटना अच्छा नहीं लगता, अतः उन्होंने सिर घुटने से भक्तन को रोका तथा उन्होंने शास्त्र के तर्क द्वारा लेखिका को चुप करवा दिया। उसने बताया कि तीर्थ गए मुड़ाए सीत कौन से शास्त्र में लिखा है, जिसे जिज्ञासा होती हुए भी लेखिका चुप ही रह गई। लेखिका के चुप रहने के कारण यह था कि उसे पता था भक्तन अपनी बात को ऊपर रखेगी। छठा प्रश्न में है, भक्तन के आ जाने से महादेवी अधिक देहाती कैसे हो गई? मतलब देहाती औरत के आ जाने से mahadevi verma और देहाती हो गई, क्यों? जैसा संग वैसा रंग। क्या उत्तर होगा? भक्तन के आ जाने से महादेवी अधिक देहाती हो गई क्योंकि भक्तन अपने देहात के अनुसार ही संस्कारों से भरी थी। उसमें किसी भी प्रकार के परंपरा परिवर्तन का संभावना संभव नहीं थी। भक्तन का स्वभाव ऐसा था कि वह दूसरों को अपने मन के अनुसार ही ढाल लेती थी, इसीलिए लेखिका उसी को बनाए भोजन खाती, उसी की सुनी दंतकथाओं को कष्टत्य करती तथा उनके द्वारा किए स्वभाव सेवा भाव की कभी भी विरोध न करती। इसीलिए लेखिका भक्तन के अनुसार ढिल गई थी। भक्तन की अनमोल आत्मीयता ने mahadevi verma को उसके अनुसार ढिलने पर मजबूर कर दिया था। आप पाठ के आसपास के भी सवाल हो सकते हैं, तो आप पाठ के आसपास के कुछ प्रश्न इसमें हम लिए हैं जो कि आपके एनसीईआरटी बुक में भी है। प्रश्न है, आलो आधारी की नायिका और लेखिका बेबी हलदार और भक्तन के व्यक्तित्व पर आप क्या समानता देखते हैं? तो उत्तर होगा आलो आधारी की नायिका लेखिका बेबी हलदार और भक्तन के व्यक्तित्व पर निम्नलिखित समानताएं दिखाई देती है। मतलब दोनों में समानताएं क्या क्या है? तो पहला समानता है दोनों अपने मालिक के प्रति पूर्ण समर्पित भावना रखती है, भक्तन भी और आलो आधारी की नायिका। दूसरा है दोनों अपने मालिकों की सेवा में श्रद्धेय प्राप्त हुए, बेबी हलदार और तानुस का और भक्तन को mahadevi verma का। तीसरा, दोनों के मालिक सरल हृदय आत्मीयता की भावनाओं से पूर्ण तथा दुख दर्द को समझने वाले थे। चौथा, दोनों की जीवन अत्यंत दुख एवं अपेक्षित थी। भक्तन अपनी सास जेठानी एवं पंचायत की अपेक्षा का शिकार थी और बेबी हलदार अपने भाई भाभियों की अपेक्षा का शिकार थी।
पछुआ दोनों की चरित्र अत्यंत पवित्र था। दोनों नौकर होते हुए भी प्रतिभावान महिलाएँ थी। बेबी हलदार लेखिका के रूप में समाज के सामने आई और भक्तन अनपढ़ होने के कारण कितनी दम कथाओं को प्राय mahadevi verma को सुनाई करती थी। दूसरा प्रश्न है, भक्तन की बेटी के मामले में जिस तरह का फैसला पंचायत ने सुनाया वह आज भी कोई हैरत अंगेज बात नहीं है। अखबारों या टीवी समाचारों में आने वाली ऐसी ही घटनाओं को भक्तन ने इस प्रसंग के साथ रखकर उस पर चर्चा करे। उत्तर, जैसे कि ऐसे ही हम लोग की घटना बताएँगे अपने गांव की, जैसे कि गांव में कोई निर्दोष लड़की किसी लड़की के शिकार में आ जाती है, अकेले बात करते तो गांव वाला सोचता है कि इन दोनों के बीच प्रेम है और गांव वाला पंचायत बैठाकर दोनों के बीच शादी करा देता है और इसमें लड़की का भी रजामंदी भी नहीं होता है। दोनों लड़की राज उससे प्रेम भी नहीं करती है, लेकिन उसके बीच में शादी हो जाता है। तो इस प्रकार की घटना इसमें हम लोग लिख सकते हैं। चौथा में है, महादेवी जी पाठ में हिरनी, सोना, कुत्ता बसल, बिल्ली, गोधूरी आदि के माध्यम से पशु पक्षियों की मानवता संवेदना की उल्लंघना वाले लेखक के रूप में उभरती है। उन्होंने अपने घर में और कोई पशु पक्षी पाल रखे थे तथा उनके रेखाचित्र भी लिखे। शिक्षक की सहायता से ढूंढकर पढ़े मेरा परिवार नाम से प्रकाशित है। इसमें mahadevi verma बहुत सारे जानवरों को अपने साथ रखा करते थे और उसमें एक नाम देते थे, एक पहचान और अपने साथी माना करते थे। भाषा के बाद तो प्रश्न है, नीचे दिए गए विशिष्ट भाषा प्रयोग के उदाहरण को ध्यान से पढ़िए और उनके अर्थ कवि छवि स्पष्ट कीजिए। पहला है, पहली कन्या के दो संस्कार और कर डाले। तो पहली कन्या के सामने दो कन्या और पैदा की, जैसे भक्तन को उसकी सास कहा करती थी। दूसरा, खोटे सिक्के की टकसाल जैसी पत्नी, खोटे पुत्र की कमीनी पत्नी, इसका मतलब उसकी सास ही भक्तन को कहा करती थी। अस्पष्ट पुनरावृत्तियों और स्पष्ट सहानुभूति, अस्पष्ट कटाक्ष और स्पष्ट सहानुभूति की अभिव्यक्ति है। प्रश्न, बोनई शब्द बहन स्त्री आई से बनी है। इस शब्द ने हिंदी शब्द भाषा का एक प्रत्यक्ष विशेषता प्रकट हुई है। जिसे बोनई मतलब बहन का पति।
चौ में है, हम कुकरी बिलाई न होई, मतलब हम कुत्ता और बिलाई ना नहीं है। हमार मन पुसाई तो हम दूसरों के जाप नहीं, ते तुम्हार पचे की छाती है हरबे, पूजब और राज करब सुझे रहो। तो यह च में है, इसका मतलब है मैं दूसरी की ब्याता हूँ, मेरा मन चाहेगा तो मैं दूसरे के घर जाऊंगी। यह मतलब ये बिहारी भाषा में है, भोजपुरी में, तो इसका हिंदी में आपको कन्वर्ट करना होगा। तो इस तरीके से आप भक्तन चैप्टर में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। एनसीईआरटी बारह क्लास में हिंदी आरओ में इसको आपको पढ़ना होगा। एनसी इस साल का सिलेबस में ये भी आपको पढ़ना होगा। 2021 में एग्जाम में पूछ सकता है जैक बोर्ड में, तो इसको आप अच्छे से रिवाइज करें और कोई भी डाउट हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।